Hello everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। बात करेंगे Allahabad University non teaching recruitment की। MTS re exam and MTS specialise post, जिसकी परीक्षा आपकी 15 दिसंबर को कंडक्ट हो रही है। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग अपनी तैयारी अच्छे से शुरू कर चुके होंगे, रिवीजन कर रहे होंगे, क्योंकि इतना वक्त है नहीं कि नए सिरे से कोई चीज़ पढ़ी जाए। तो जहाँ से भी हो आपको सिलेबस पता है, बता दिया गया है, उसके अकॉर्डिंग अपनी पढ़ाई शुरू कर दीजिए। चैनल के द्वारा आपको लगातार वीडियो जो है दिए जा रहे हैं और ये केवल रिवीजन पर्पज़ से है। अगर कोई सोचता है कि केवल इतना ही काफ़ी है तो इतना ही काफ़ी तो नहीं होता, लेकिन इससे बहुत कुछ आपको देखने को एग्ज़ाम में मिल सकता है। क्योंकि जी के जी एस का सिलेबस हो या कोई सिलेबस हो, अपने आप में इतना ब्रॉड होता है कि एक दिन में दो दिन में नहीं पढ़ाया और ना ही कंप्लीट किया जा सकता है। लेकिन फिर भी मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन जो कि विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, वही मैं आपको वन लाइनर फॉर्म में दे रही हूँ। कल मैंने आपको जियोग्राफी का दिया था, आज मैं आपको हिस्ट्री का दे रही हूँ। तो जो इम्पोर्टेंट है केवल वो दे रहे हैं। एक बार पहले सभी सब्जेक्ट का देने के बाद अगर टाइम आपके पास रहता है तो फिर से जो शेष प्रश्न रह जाएँगे इम्पोर्टेंट उसी सब्जेक्ट के, उसको फिर से आपको दिए जाएँगे। तो उम्मीद करते हैं जिन्होंने ज्योग्राफी देखी होगी अच्छी बात है, और ना देखी हो तो आप कहीं और से ही पढ़ लीजिए, लेकिन पढ़ लीजिए अपने जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग। एक बात और ज़रूर कहेंगे, देखिए निगेटिव चीज़ें हमेशा आपको देखने को मिलती हैं हर जगह कि ऐसे ही हो जाएगा, ऐसा तो नहीं है मेरा ना हो, अब तो ऑनलाइन एग्ज़ाम है मैं ना ही दूँ, तो ये सब माइंड में चलता रहता है, उसको एक किनारे करिए। फॉर्म भरा है आपने, एग्ज़ाम देना है तो उसको अच्छे से लगे रहिए एग्ज़ाम में, ठीक है। ये परीक्षा जो भी आपकी हो रही है, यहाँ नहीं तो कहीं ना कहीं तो सब कुछ काम आने ही वाला है। तो ये रहा थोड़ा सा जानकारी की बात। अब आइए हम समझते हैं चीज़ों को एक एक करके वन लाइनर क्वेश्चन देखेंगे। इसमें मैंने एंशिएंट, मेडुअल और मॉडर्न के जो इम्पोर्टेंट पोर्शन है मैंने वहाँ से पहले चीज़ों को कलेक्ट किया है ताकि मैं आपको उसका रिवीजन करा पाऊँ। और जो मैं आपको दे रही हूँ ये according to previous year question, यानी जो भी प्रीवियस क्वेश्चन रहे हैं, स्तर रहा है Allahabad University का, उसको ध्यान में रखते हुए ही क्वेश्चन आपको कराए जा रहे हैं। और अगर आप पीडीएफ भी लेना चाहेंगे तो टेलीग्राम से ले लीजिएगा। हो सकता है कि आपको बताते वक्त एक दो वर्ड में चूक हो जाए तो उसके लिए अभी से सॉरी, क्योंकि हो जाता है, ह्यूमन नेचर है। अगर आप कोई चीज़ लगातार कंटिन्यूस पढ़ते हैं तो मिस्टेक हो जाता है, है ना, बोलने में गलती, लेकिन लिखा तो सही ही होगा। तो ऐसा होने की संभावना तो एक परसेंट है, कोशिश करेंगे उसको भी हटा दें। आइए देखते हैं और ध्यान देते चलिएगा, सब कुछ इंपॉर्टेंट है, इसमें से कुछ स्किप नहीं करना। अगर आपके पास वक्त कम है तो आप स्पीड बढ़ा लीजिए वीडियो की और उसको एक बार सुन लीजिए, ताकि इतने क्वेश्चन एक बार आपके दिमाग में जो है एक राउंड घूम जाए कि हाँ ये इसका ये आंसर होता है। और वन लाइनर फॉर्म ही सबसे बेस्ट है रिवीजन के लिए, इसलिए वन लाइनर में ही मैं आपको चीज़ें करा रही हूँ। अगर एमसीक्यू कराने लगेंगे तो पता लगा पच्चीस पचास क्वेश्चन ही आप कर पाएंगे, तो कोई मतलब नहीं है और समय भी आपके पास नहीं है। तो देखिएगा, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था, ये से प्रश्न बनते हैं। साथ ही इनके जो है जन्म पे भी विवाद रहा है, मतलब ये डेट को लेकर। फिलहाल पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में जो है गौतम बुद्ध का जन्म हुआ और जो इनका स्थल है मतलब कहाँ पर उनका जन्म हुआ तो लुम्बिनी में हुआ था। जब हम एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ते हैं तो गौतम बुद्ध का और जो है जैन धर्म में महावीर स्वामी, ये दो ऐसे हैं जिनसे प्रश्न अक्सर बन जाते हैं वनडे एग्जाम में, तो इसीलिए मैंने इसको पहले लिया है। देखेंगे अगला, वह आध्यात्म बौद्ध साहित्य जो बुद्ध के विभिन्न जन्मों की कथाओं के विषय में है या का, को क्या कहते हैं, तो जातक। डायरेक्ट पूछा जाता है जातक किससे संबंधित है, बौद्ध धर्म से, जैन धर्म से, दोनों से या इनमें से कोई नहीं, तो वो जातक से। जातक में बौद्ध धर्म के साहित्य के बारे में सब कुछ उसी के विषय में बताया गया है। त्रिपिटक, त्रिपिटक धर्म ग्रंथ जो है किससे संबंधित है, तो बौद्ध धर्म से। ये सभी क्वेश्चन रिपीटेड है, विभिन्न एग्जाम में, वनडे एग्जाम में पूछे गए हैं। आगे देखेंगे, बुद्ध ने किस स्थान पर महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था, तो वो कौन सा स्थान था, वो था कुशीनगर। यहाँ से दो प्रश्न बनते हैं। महापरिनिर्वाण का मतलब क्या है, मतलब जब महात्मा बुद्ध ने जो अपने जीवन काल में जो भी काम किए, जब उन्होंने घर को त्यागा, उन्होंने जो है शिक्षा ग्रहण की, उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई, इन सभी का एक पर्टिकुलर नाम दिया गया है, उसी में से है महापरिनिर्वाण भी एक नाम है जो कि उनकी मृत्यु को दर्शाता है। मतलब गौतम बुद्ध की जो मृत्यु हुई उसको महापरिनिर्वाण भी कहते हैं। डायरेक्ट ये प्रश्न भी आता है। आगे देखेंगे, भारत में सबसे प्राचीन विहार कौन सा है, तो नालंदा है। नेक्स्ट, बुद्ध की मृत्यु के बाद प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी, तो उसको की, जो गौतम बुद्ध की मृत्यु के बाद पहली बौद्ध संगीति हुई थी उसकी अध्यक्षता किया था महाकश्यप ने। नेक्स्ट देखेंगे, नागार्जुन कौन थे, तो नागार्जुन जो है बौद्ध दार्शनिक थे। नेक्स्ट है, किस नगर में प्रथम बौद्ध संगीति सभा आयोजित की गई थी, तो वो है राजगृह। नेक्स्ट है, अष्टांगिक मार्ग की संकल्पना अंग है किसका, तो धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र के विषय वस्तु का है। तो अष्टांगिक मार्ग ये जो है बौद्ध धर्म से संबंधित है और इसको किसका, किसकी संकल्पना है पूछा जाए तो धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र के विषय वस्तु के बारे में बताया गया है। आगे देखेंगे, मिलिंद पर्णो राजा जो है मिलिंदी और किस बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के रूप में जाना जाता है, तो इसको ये है नागसेन। नेक्स्ट है, महायान बौद्ध धर्म में बोधिसत्व जो है अवलोकितेश्वर को और किस नाम से जानते हैं, तो उनको जानते हैं पद्यपाणि। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म दोनों की विश्वास कर, करते हैं, मतलब जो बौद्ध धर्म है और जैन धर्म है दोनों में समानता की बात की जाए कि ऐसा क्या है जिसमें दोनों धर्म विश्वास करते हैं, तो वो है कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत पे, दोनों जो है पुनर्जन्म को मानते हैं। नेक्स्ट है, कनिष्क के शासनकाल में चतुर्थ बौद्ध संगीति सभा किस नगर में आयोजित हुई थी, तो कुंडलवन में हुई थी। कुंडलवन कहाँ पड़ता है, तो कश्मीर में पड़ता है। यहाँ से ये भी पूछा जाता है कि जो चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई थी उस किसके शासन काल में हुई थी? तो वो इसका शासन काल था तो कनिष्क का था। जब हम वन लाइनर में पढ़ते हैं तो हमें एक से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पर याद हो जाते हैं और देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट है, तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित हुई थी? तो तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? तो पाटलिपुत्र। टोटल कितनी बौद्ध संगीतियाँ हुई थी? तो चार हुई थी। इसके बारे में मैंने अभी नीचे डिटेल बताया है, उसको आप वहाँ से याद कर लीजिएगा। देखिए आगे, बौद्ध जो गौतम बुद्ध थे उनके गुरु का नाम क्या था? तो उनके गुरु का नाम था अलार कलाम। नेक्स्ट है, डायरेक्ट पूछा जाएगा अलार कलाम जो है किसके गुरु थे? तो किसके थे? तो गौतम बुद्ध के थे। नेक्स्ट है, बुद्ध में वैराग्य भावना किन चार दृश्यों के कारण आई थी? तो जैसे गौतम, आपने कहानी तो जानते ही होंगे महात्मा बुद्ध की, कि महात्मा बुद्ध को बहुत अच्छे परिवार में जन्मे थे और इनके माता पिता जो है इनके सारे शौक सब कुछ घर में पूरा करते थे। ये नहीं चाहते थे कि बाहर की दुनिया ये देखे और ये जाने कि कष्ट क्या होता है, दुख क्या होता है, इसलिए सब कुछ इनकी शिक्षा सब कुछ घर में ही देना जो है था। लेकिन ये जब यात्रा पर निकले घूमने के लिए तो उन्होंने चार दृश्य देखे जिस तरह से ये प्रभावित हुआ और तभी इन्होंने जो है घर त्यागा और सब कुछ आगे किया। क्या क्या देखा था, वो दृश्य कौन कौन से थे, वही पूछा जा रहा है। एक बूढ़े व्यक्ति को देखे, इनको उससे पहले पता नहीं था कि बूढ़ा भी कोई होता है। रोगी रोगी को देखा है और लास्ट मतलब डेड बॉडी जा रही थी तो उनको पता चला और संन्यासी, जब संन्यासी को इन्होंने देखा सबसे प्रसन्न चित्त वही उनको समझ में आया कि इसे कोई टेंशन नहीं है क्योंकि इसने सब कुछ त्याग रखा है और मोह माया छोड़ दी है कुल मिला के, तब इन्होंने ये जो है रास्ता अपनाया था। ठीक, आगे देखेंगे, बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे? तो श्रावस्ती पे। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे, तो श्रावस्ती में दिए थे। ठीक है, अगला देखेंगे, बौद्ध शिक्षा का अगर पूछा जाए पहला जो है कहाँ पर दिया था उपदेश, तो सारनाथ में, लेकिन सबसे ज़्यादा अधिक बार तो श्रावस्ती में। नेक्स्ट है, गौतम सॉरी गौतम बुद्ध की जो शिक्षा का केंद्र था वो कहाँ था, तो विक्रमशिला था। नेक्स्ट है, भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है, तो सांची में है। सांची का स्तूप आपने सुना होगा। नेक्स्ट, किस शासन शासक के ने बौद्ध बौद्धों के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की? या डायरेक्ट प्रश्न आता है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे, उसकी स्थापना किसने की, तो धर्मपाल। नेक्स्ट है, किसके द्वारा तृतीय बौद्ध संगीति को संरक्षण प्रदान किया गया था? तो तृतीय बौद्ध संगीति को संरक्षण प्रदान किया था अशोक ने। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म पिटकों की रचना किस भाषा में की गई? तो पाली। पाली भाषा में जो है बौद्ध ग्रंथ के पिटकों की रचना की गई है, जबकि अगर जैन के लिए पूछा जाए तो वो प्राकृत भाषा थी। नेक्स्ट है, कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में जो बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो उसकी अध्यक्षता की थी वसुमित्र ने। नेक्स्ट है, मठ मंदिर और स्तूप किस धर्म से संबंधित है? तो ये जो है बौद्ध धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट देखिएगा, बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? तो ये दोनों के उपदेश जो है बिंबिसार के शासनकाल में दिए गए थे। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया? तो सारनाथ में। मैंने भी ऊपर बता ही दिया था, पहला उपदेश सारनाथ में, सबसे ज्यादा उपदेश श्रावस्ती। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली जो बौद्ध धर्म थे, देखिएगा ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? तो वो थी महा महाप्रजापति गौतमी, ठीक है। और इसी के बाद से ही महिलाओं का प्रवेश प्रारंभ हो गया था बौद्ध धर्म में। नेक्स्ट है, बोध गया कहाँ स्थित है? तो बिहार में है। जातक किसका ग्रंथ है? तो बौद्धों का है। सिद्धार्थ जो है बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी कहाँ पर? तो बोध गया में। सिद्धार्थ जो है बुद्ध का जो है गौ बचपन का नाम है। नेक्स्ट है, सारनाथ में जो है बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाया? मैंने अभी आपको बताया था कि पहला प्रवचन कहिए या उपदेश कहिए, सबसे पहले इन्होंने मतलब महात्मा बुद्ध ने सारनाथ में दिया था। तो जो प्रवचन था उनका पहला, उसको क्या नाम दिया गया? तो उसको कहते हैं धर्म चक्र प्रवर्तन। अभी महापरिनिर्वाण क्या था? तो उनकी मृत्यु से संबंधित था। धर्म चक्र प्रवर्तन क्या है? तो उनके पहले उपदेश को कहा गया। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म ने समाज के किन वर्गों का महत्वपूर्ण प्रभाव डाला? मतलब बौद्ध धर्म से किस समाज के वर्गों पर सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ा? तो महिला और शूद्र पर। नेक्स्ट है, बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक क्या है? तो घोड़ा। देखिए कई प्रतीक हैं जो कि गौतम बुद्ध के जीवन से संबंधित है। जैसे जब गौतम बुद्ध जो अपनी माँ के गर्भ में थे, ठीक है, तो उस, वो उसका प्रतीक माना जाता है। जैसे कमल, ठीक है, घर त्यागा तो उसका घोड़ा, इस तरीके से सबका अलग-अलग चिन्ह है जिससे प्रश्न बनते हैं। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? तो कपिलवस्तु में की गई थी। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम शून्यवाद या जो है शून्यता का सिद्धांत प्रतिपादन करने वाले कौन थे? तो वो, वो थे नागार्जुन। नेक्स्ट है, यहाँ पर हम देखेंगे जैन संगीति और बौद्ध संगीति। यहाँ से डायरेक्ट प्रश्न पूछते हैं। यहाँ पर देख लीजिएगा कि जब प्रथम जैसे जैन संगीति हुई थी तो उस समय का समय कौन सा चल रहा था, स्थान क्या था और अध्यक्ष कौन थे। इस तरीके से बौद्ध संगीति और जैन संगीति दोनों से पूछते हैं। तो पहले जैन संगीति को देखेंगे, इसकी दो संगीतियां थी, प्रथम और द्वितीय। पहला कब हुआ था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के समय में हुआ था। स्थान कौन सा था? पाटलिपुत्र में हुआ। उसके अध्यक्ष कौन थे? तो स्थूल भद्र थे। और दूसरी जो बौद्ध सॉरी जैन संगीति हुई थी ये 512 ईस्वी में हुई थी, वल्लभी में हुई थी और देवर्धि क्षमा श्रमण जो है इसके अध्यक्ष थे। और अब हम यहाँ देखेंगे बौद्ध संगीतियाँ। चार बौद्ध संगीतियाँ थी। अभी आपने इसके बारे में ऊपर पढ़ा भी है, लेकिन यहाँ एक साथ लिखा है तो यहाँ याद करने में थोड़ा सा आसानी होगी। देखिएगा, प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ, ये इसके पूरे समय काल है, कब हुआ था, ठीक है। ये समय काल आपसे नहीं डायरेक्ट पूछा जाता, ये याद कर लीजिएगा कि प्रथम बौद्ध संगीति के शासक कौन थे, स्थान और अध्यक्ष, ये इंपॉर्टेंट है। देखेंगे, प्रथम जब बौद्ध संगीति हुई थी तो अजातशत्रु के शासनकाल में हुई थी, जो कि राजगृह में हुई और उसकी अध्यक्षता किया था महाकश्यप ने। अद्वितीय में जो है कालाशोक ने शासक थे वहाँ पर और वैशाली में हुआ और सर्वकामिनी जो है इसके अध्यक्ष थे। अशोक के समय में तृतीय बौद्ध संगीति हुई जो कि पाटलिपुत्र में हुई और मोगलीपुत्र जो है अध्यक्ष थे। और कनिष्क के समय में चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई जो कि कुंडल वन में हुई और वसुमित्र इसके अध्यक्ष थे। तो इंपॉर्टेंट है ये फैक्ट, इसको याद करेंगे आप। आगे देखिएगा, मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो मौर्य साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? तो पण था। नेक्स्ट है, अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? तो कुषाण था। नेक्स्ट है, मुद्राराक्षस का लेखक कौन था? तो विशाखदत्त। वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवनाम प्रियदर्शी भी है? तो मौर्य सम्राट अशोक। नेक्स्ट है, कौटिल्य या चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? तो ये चंद्रगुप्त मौर्य थे। आप चाणक्य और कौटिल्य को जानते ही होंगे एक तरीके से। चंद्रगुप्त मौर्य ने जो भी सत्ता संभाली या जो भी उनके जीवन में सब कुछ था वो चाणक्य की वजह से ही था। उसके उनके गुरु भी थे यही, इसी वजह से वो वहाँ के मतलब सम्राट अशोक के प्रधानमंत्री भी थे। नेक्स्ट, कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने किस धर्म को अंगीकार कर लिया था? जब कलिंग युद्ध हुआ तो उसका हृदय परिवर्तन हो गया था चंद्रगुप्त मौर्य का, तो उसने बौद्ध धर्म अपना लिया था। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त के शासन विस्तार में किसने मुख्य रूप से मदद की? तो चाणक्य ने। अभी मैंने चाणक्य के बारे में ही आपको बताया। आगे, सांची किस कला व मूर्ति कला का निरूपण करता है? तो बौद्ध का। अभी आपको ऊपर आपने पढ़ा था ना कि बौद्ध धर्म का सबसे बड़ा स्तूप जो मूर्ति है वो सांची में है, वही है। सम्राट अशोक की वह पत्नी कौन थी जिसने उसको प्रभावित किया था? तो इनकी कई पत्नियां थी जिसमें से जो है कारुवाकी जो उनकी पत्नी थी उन्होंने उनको बहुत प्रभावित किया था। अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता से किस प्राकृत का प्रयोग किया था? तो मागधी भाषा का प्रयोग किया था। बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा? तो तक्षशिला भेजा था। बिंदुसार कौन था? अशोक के पिता थे। नेक्स्ट है, मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को कितने कितनी श्रेणियों में जो है विभाजित किया था? तो सात। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया? तो राजनीति। डायरेक्ट पूछा जाता है जो कौटिल्य थे मतलब चंद्रगुप्त सॉरी जो चाणक्य थे, उनकी जो अर्थशास्त्र थी वो मेनली किस पर आधारित थी? तो वो राजनीति पर आधारित थी। नेक्स्ट है, अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा कौन सी थी? तो अशोक के शिलालेखों में प्राकृत भाषा का जो उपयोग किया गया था। प्रथम भारतीय साम्राज्य किसके द्वारा स्थापित किया गया था? प्रथम भारतीय साम्राज्य किसके द्वारा स्थापित किया गया? तो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। चाणक्य अपने बचपन में किस नाम से जाने जाते थे? तो विष्णुगुप्त। विष्णुगुप्त किसका नाम है? तो चाणक्य का नाम है। नेक्स्ट है, राज्य के सप्तांग सिद्धांत के अनुसार राज्य का सातवां अंग कौन सा था? तो मित्र था। नेक्स्ट है, किसके शासनकाल में जो है डाइमेकस या डीमेकस भारत आया था? तो बिंदुसार के समय में आया था। किस प्राचीन नगर के अवशेष जो है कुम्रहार स्थान से प्राप्त हुए हैं? तो पाटलिपुत्र के। नेक्स्ट है, कुलंदी बाग प्राचीन स्थान है कहाँ का? तो पाटलिपुत्र का। किसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा के जो है त्रिविधि आधार पर राजधर्म की स्थापना की? तो वो थे अशोक। नेक्स्ट है, अशोक ने बौद्ध हो, बौद्ध होते हुए भी हिंदू धर्म में आस्था नहीं छोड़ी, इसका प्रमाण कहाँ से मिलता है? तो देवनाम प्रिय की उपाधि से मिलता है। नेक्स्ट है, अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन सा था? ये जेम्स प्रिंसेप लिखा हुआ है, ठीक है, इन्होंने ही सबसे पहले इस अशोक के शिलालेखों को पढ़ा था। नेक्स्ट है, विक्रमशिला शिक्षा केंद्र के संस्थापक कौन थे? तो जो विक्रमशिला शिक्षा केंद्र था उसके संस्थापक थे धर्मपाल। नेक्स्ट है, पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो गोपाल थे। पाल वंश की राजधानी क्या थी? तो मदगिरी या मुंगेर थी। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था? तो दंती दुर्ग या दंती वर्मन द्वितीय। नेक्स्ट है, किस मंदिर परिसर में एक भारी भरकम नंदी की मूर्ति है जिसे भारत की विशालतम नंदी मूर्ति माना जाता है? तो कंदरिया महादेव का मंदिर है। नेक्स्ट है, किसे नए एक किसे एक नया संवत चलाने का यश प्राप्त है? तो वो उनका नाम है लक्ष्मण सेन को। नेक्स्ट है, गीत गोविंद के रचनाकार जयदेव किसकी सभा को अलंकृत करते थे? तो वो लक्ष्मण सेन है। नेक्स्ट है, किसने सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया? तो धर्मपाल ने कराया था। नेक्स्ट है, भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली में निर्मित है? तो ये जो है नागर शैली में। अगर आपने प्रीवियस वीडियो पढ़ी होगी, सब कुछ जितना मैंने दिया था जी general awareness से, ये सब नागर शैली, बेसर शैली, सब कुछ डिटेल मैंने बताया है, वहाँ पे बहुत कुछ बताया गया था। अब तो इतना समय ही नहीं है, जो चीज़ें छः सात महीने में बताई गई हों वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है ना, दो तीन दिन में तो बताई नहीं जा सकती। नेक्स्ट है, भारत में प्रथम आक्रमणकारी कौन था? तो मोहम्मद बिन कासिम था। जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में है? तो ओडिशा में है। जयपाल सॉरी अजय पाल किसके संस्थापक थे? तो अजमेर के।
एक चीज़ मैं बता दूँ, ऐसे अभ्यर्थी जो कि पहले हमेशा परीक्षा देते हैं, किसी न किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में शामिल होते हैं, उनको ये चीज़ अच्छी समझ में आएगी और अच्छी लगेगी भी कि हाँ मेरा वन लाइनर मेरा रिवीजन हुआ। और जो एकदम बिगनर है, कभी नहीं पढ़ा, अचानक पढ़ेगा, तो उनके लिए तो एकदम लगेगा कि ये क्या ही बताया जा रहा है, कुछ तो समझ ही नहीं आ रहा है, मैं कैसे याद करूँ, ये सब प्रॉब्लम होगी। तो रिवीजन का मतलब ये है कि जिन्होंने पहले पढ़ा है उसी को तो रिवाइज होगा ना, तो इस वजह से हो सकता है कि कुछ ऐसे लोग हों इसमें कि उनको ऐसा महसूस हो, तो इसका यही रीज़न है। आगे देखेंगे, जो मुगल वंश के संस्थापक कौन थे? तो बाबर थे। नेक्स्ट है, 1526 में बाबर ने किस वंश के शासक को परास्त करके मुगल साम्राज्य की नींव डाली? तो लोदी वंश की। नेक्स्ट है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? 21 अप्रैल 1526 में हुआ था। भारत में ग्रैंड ट्रंक रोड किसने बनवाई? तो शेर शाह सूरी ने बनवाई थी। गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने किसका निर्माण कराया? तो बुलंद दरवाजा। बुलंद दरवाजा किसकी याद में बनाया गया है? तो गुजरात विजय की याद में बनाया गया है। किसके द्वारा? तो अकबर के द्वारा। नेक्स्ट, आईने अकबरी एक महान ऐतिहासिक कृति किसके द्वारा लिखी गई? तो आईने अकबरी के लेखक कौन है? अबुल फजल हैं। नेक्स्ट, 6 अप्रैल पंद्रह सौ छप्पन को पानीपत का द्वितीय लड़ाई किनके बीच हुआ था? तो अकबर और हेमू के बीच हुआ था। 1526 में प्रथम पानीपत का युद्ध हुआ था और छप्पन में जो है 1556 में द्वितीय पानीपत का युद्ध हुआ है। ठीक है, आगे देखेंगे, दीन इलाही नामक नया धर्म किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो दीन इलाही नामक नया धर्म अकबर के द्वारा शुरू किया गया था। प्रसिद्ध मुस्लिम शासिका चांद बीबी जिसने जो है बरार को अकबर को सौंपा, किस राज्य से संबंधित थी? तो अहमदनगर से संबंधित थी। मुगल प्रशासन व्यवस्था में मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रारंभ किया? तो अकबर ने। डायरेक्ट पूछा जाएगा, मनसबदारी प्रणाली प्रारंभ करने वाले शासक का नाम बताइए या राजा का नाम बताइए, तो अकबर है। नेक्स्ट, अपने काल का महान संगीतज्ञ तानसेन किसके दरबार में थे? वो अकबर के दरबार में थे। मुगल काल की राजभाषा क्या थी? तो फारसी थी, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। नेक्स्ट है, सती प्रथा की जो है भर्त्सना करने वाला प्रथम मुगल सम्राट कौन था? वो अकबर था। किस युद्ध से भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी थी? तो पानीपत के प्रथम युद्ध से ही जो है मुगल साम्राज्य की नींव पड़ी थी भारत में। मुगल चित्रकारी ने किसके शासन में पराकाष्ठा चरमोत्कर्ष पर थी? तो वो थी जहांगीर के शासनकाल में। किसने अकबर की जीवन कथा लिखी है? तो अबुल फजल ने लिखी है। नेक्स्ट देखेंगे, गुरिल्ला युद्ध का प्रथम प्रदर्शक कौन था? जो गुरिल्ला युद्ध होता था, तो गुरिल्ला युद्ध का मतलब था कि जो शिवाजी थे उनको गुरिल्ला युद्ध का जो है प्रदर्शक मानते थे, क्योंकि इनको ये नीति बहुत अच्छे से आती थी कि पहाड़ों पे चारों तरफ से कई सिपाहियों के द्वारा घेर के जो है अपने जो एंटी पार्टी थी उस पे जो है ये लोग विरोध करते थे। इस तरीके से था। गुरिल्ला का मतलब गुरिल्ला वो मत समझिएगा, जो नए हैं मैं उनको बता रही हूँ। ठीक है, आगे देखेंगे। शिवाजी के प्रशासन में पेशवा कहाँ, कहा जाता था? पेशवा का पद किसे दिया गया था? तो प्रधानमंत्री को। चौथ क्या था? तो पड़ोसी राज्यों पर शिवाजी द्वारा लिए जाने वाला भूमि कर था। डायरेक्ट याद कर लीजिए कि भूमि पर लिया जाने वाला कर कौन था? चौथ था। किसके द्वारा लिया जाता? शिवाजी के द्वारा लिया जाता था। मराठा साम्राज्य का दूसरा संस्थापक किसे कहा जाता है? तो बालाजी विश्वनाथ को कहा जाता है। नेक्स्ट, यूरोपीय शक्तियों में किसने शिवाजी को तोपें प्रदान की? तो अंग्रेजों ने की थी। शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया था? तो पुरंदर की संधि में। नेक्स्ट है, शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ पर हुआ था? तो शिवाजी का राज्याभिषेक जो है रायगढ़ में हुआ था। किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई? तो औरंगज़ेब के समय की गई थी। शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो रायगढ़ में थी। पानीपत की तृतीय लड़ाई सत्रह सौ इकसठ में किनके बीच हुई थी? तो पेशवा बालाजी द्वितीय और अहमद शाह अब्दाली के बीच हुई थी। अभी आपने देखा पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? 1526 में हुआ था। द्वितीय कब हुआ था? 1556 में हुआ था। और तृतीय कब हुआ था? 1761 में। ये तीनों तिथियाँ बहुत ही महत्वपूर्ण है, याद कर लीजिएगा। आगे देखेंगे, शिवाजी सर्वाधिक प्रभावित थे। किससे सर्वाधिक प्रभावित थे? जीजाबाई से थे। नेक्स्ट, अष्ट प्रधान या मंत्रिपरिषद किस शासनकाल के शासनकाल में थी? मतलब शिवाजी। अष्ट प्रधान जो थे किनके शासनकाल में थे? तो शिवाजी के थे। नेक्स्ट देखेंगे, मराठा राज्य के संस्थापक कौन थे? तो मराठा साम्राज्य के संस्थापक जो है वो थे शिवाजी। नेक्स्ट है, शिवाजी के पिता का क्या नाम था? तो शाहजी भोसले था। नेक्स्ट है, शिवाजी की माता का नाम क्या था? जीजाबाई था, जिससे ये बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। नेक्स्ट है, शिवाजी के गुरु कौन थे? तो उनका नाम था समर्थ समर्थ रामदास। नेक्स्ट है, भीमसेन की किस पुस्तक में मुगल मराठा संबंध की जानकारी मिलती है? तो नुस्खा ए दिल कुशा में मिलती है। नेक्स्ट है, अफजल खां की शक्ति को कुचलकर शिवाजी ने किस दक्षिण राज्य पर अधिकार कर लिया? तो पन्हाला में किया था। नेक्स्ट है, शिवाजी के निर्देशन, निर्देश पर किसने विस्तृत भू सर्वेक्षण किया था? तो अन्नाजी दत्तो ने किया था। चौथ वसूल करने वाले अधिकारी को क्या कहते थे? तो उसे कहते थे कामवी सदार। अभी आपको चौथ के बारे में बताया कि ये भूमि पर लिए जाने वाला कर था जो कि शिवाजी लेते थे। नेक्स्ट, विधवा पुनर्विवाह पर लगाया गया कौन सा कर था? तो पतदाम था। पतदाम क्या था? विधवा पुनर्विवाह पर लगाया जाने वाला कर। नेक्स्ट है, घुड़सवार सेना का एक नियमित संगठन कौन था? तो पागा था। पागा क्या था? घुड़सवार सेना का एक नियमित संगठन जो कि मराठा साम्राज्य में प्रचलित था। नेक्स्ट है, मावली कौन थे? तो पहाड़ी लड़ाकू जाति थे मावली। नेक्स्ट है, घुड़सवार सेना का प्रधान कौन होता था? तो घुड़सवार सेना का प्रधान जो है सर ए नौबत था। नेक्स्ट है, मराठा काल में भूमि का लेखा जोखा कौन रखता था? तो कलकर्णी, जिसको हम लेखपाल वर्तमान में कहते हैं, कलकर्णी कहते थे मराठा काल में, जो कि भूमि का लेखा जोखा रखता था। ठीक है, आगे देखते हैं। अगला देखिएगा, नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी हुई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन है? डायरेक्ट पूछा जाता है नील दर्पण के लेखक कौन है, तो वह है दीन बंधु मित्र। नेक्स्ट है, अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बागान लगाए गए थे, कहाँ पर लगाए गए थे? तो वायनाड जनपद में लगाए गए थे। नेक्स्ट है, अंग्रेजी शासन के दौरान भारत के आर्थिक दोहन के विचार का प्रतिपादन किसने किया था? दादा भाई नौरोजी ने किया था। भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना किसके काल में हुई थी? तो लॉर्ड मेयो के काल में हुई थी। कल हम लोगों ने जब जियोग्राफी पढ़ा था उसमें भी मैंने जनगणना वाले में इसको कराया था एक क्वेश्चन। नेक्स्ट देखेंगे, अगला क्वेश्चन है, सर थॉमस मुनरो किस भू राजस्व बंदोबस्त से संबंधित है? तो रैयतवाड़ी बंदोबस्त से। नेक्स्ट, भारत में प्रथम रेल लाइन का निर्माण अठारह सौ तिरपन ईस्वी में किस नगरों के बीच हुआ था? तो मुंबई और थाने के बीच में हुआ था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सभी रिपीटेड प्रश्न है, रिपीटेड तो और भी हैं लेकिन इंपॉर्टेंट ही आपको मैं भी करा रही हूँ पहले। आगे देखेंगे, सिखों के अंतिम गुरु कौन थे? तो गुरु गोविंद सिंह थे। नेक्स्ट है, कौन सा युद्ध था जिसने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व का आरंभ किया? तो प्लासी का युद्ध था। नेक्स्ट, डिंडीगुल नाम क्या है? तो तमिलनाडु में एक नगर है। नेक्स्ट है, बंगाल के किस गवर्नर के समय में सरकारी खजाना मुर्शिदाबाद से कलकत्ता स्थानांतरित किया गया था? तो वॉरेन हेस्टिंग के समय में। नेक्स्ट, भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल के समय बिछाई गई? तो लॉर्ड डलहौजी के समय में बिछाई गई थी। नेक्स्ट है, किसके समय में कलकत्ता में प्रथम न्यायालय की स्थापना हुई थी? तो प्रथम न्यायालय की स्थापना कलकत्ता में किसके समय में हुई? तो वारेन हेस्टिंग के समय में हुई थी। नेक्स्ट, बंगाल के किस गवर्नर जनरल के काल में पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सेवनटीन एटी फोर पारित हुआ था? तो वारेन हेस्टिंग के समय में। नेक्स्ट, भारतीय शासकों में से कौन था जिसने विदेशों में आधुनिक पद्धति से दूतावास स्थापित किए? तो वो थे टीपू सुल्तान। नेक्स्ट देखेंगे, भारत में प्रथम रेल लाइन किसने बिछाई थी? तो भारत में प्रथम रेल लाइन जो है जॉर्ज क्लार्क ने बिछाई थी। नेक्स्ट है, भारत से ब्रिटेन की ओर संपत्ति के अपवहन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? दादा भाई नौरोजी ने। भारत में ब्रिटिश भू राजस्व प्रणाली का किसने अधिक लाभ प्राप्त किया? तो वो थे जमींदार।
नेक्स्ट है, भारत में सबसे पहला सूती वस्त्र मिल किस शहर में स्थापित किया गया था? तो पहला सूती मिल जो है मुंबई में स्थापित किया गया। नेक्स्ट है, अंग्रेजों द्वारा बनाई गई भू राजस्व व्यवस्था की कौन सी कृषकों के हितों को अधिक सुरक्षा प्रदान करती है? मद्रास प्रांत और रैयतवाड़ी भूमि व्यवस्था। नेक्स्ट है, किसके द्वारा बंगाल और बिहार का स्थायी बंदोबस्त या स्तंभदारी बंदोबस्त शुरू किया था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था। रैयतवाड़ी व्यवस्था कब लागू हुई थी? तो 1820 में रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू की गई थी। आगे देखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये अठारह सौ सत्तावन की जो पहली स्वतंत्रता कह सकते हैं कि आंदोलन शुरू हुआ था यहीं से। आगे देखेंगे, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग थे। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किसने सबसे पहले अपनी, अपना बलिदान दिया था? मंगल पांडे ने दिया था। इन्होंने ही जो है, इनको ही सबसे पहले फांसी दी गई थी। ठीक है, आगे देखेंगे, सत्रह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर में सैनिकों का नेतृत्व किसने किया? तात्या टोपे ने। देखिए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से जब प्रश्न बनते हैं तो डायरेक्ट पूछते हैं यही कि जैसे कानपुर से सेना का नेतृत्व किसने किया था और झांसी से किसने किया था, बिहार से किसने किया, जगदीशपुर से किसने किया, ये याद होना चाहिए। ये क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। आगे है सब कुछ मेंशन है, आप देखते चलें। देखेंगे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शक्ति का सबसे महत्वपूर्ण तत्व क्या था? तो हिंदू मुस्लिम एकता थी। नेक्स्ट, रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? तो मणिकर्णिका जो है रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम था। नेक्स्ट है, भारत के शिक्षित मध्यम वर्ग ने जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में तट, जो है तटस्थ रहे थे, मतलब वो उनके साथ शामिल थे। अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजी साम्राज्य के विरुद्ध पंजाब में किसने सशस्त्र विद्रोह किया था? तो उनका नाम था नामधारी सिखों ने। नेक्स्ट, बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का के नेता कौन थे या किसने बिहार से नेतृत्व किया? तो कुंवर सिंह ने किया था, था कब? तो 9 मई अठारह सौ अट्ठावन में। आगे देखेंगे, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा है? ये बहुत बार पूछा जाता है। कौन से ऐसे कवि थे जिन्होंने अपनी आँखों से देखा पूरा अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह? तो वो थे मिर्जा गालिब। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन कौन था? तो मौलवी जो है अहमदुल्लाह शाह। नेक्स्ट, जगदीशपुर के राजा कौन थे? तो कुंवर सिंह थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार से किसने किया? कुंवर सिंह ने किया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो लॉर्ड पामर्स्टन था। नेक्स्ट, वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में किस, किसे उसके मित्र ने धोखा दिया तथा तथा जिसे अंग्रेजों द्वारा बंदी बनाकर मार दिया गया? तो तात्या टोपे। नेक्स्ट, कौन सा एक क्षेत्र अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था? तो कई जगह पर अठारह सौ सत्तावन का विरोध विभिन्न विभिन्न जगहों पर देखने को मिला था, लेकिन चित्तौड़ एक ऐसा जगह था जो कि इससे प्रभावित नहीं था। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान दिल्ली में विद्रोह का सैन्य नेतृत्व किसने किया था? बख्त खां ने किया था। नेक्स्ट, सर्वप्रथम किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के तुरंत बाद इसे एक राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी? तो बेंजामिन डिजरायली ने किया, ने दिया था। पूछा जाएगा राष्ट्रीय विद्रोह की उपसंज्ञा जो है अठारह सौ सत्तावन को किसने दी थी? तो बेंजामिन डिजरायली ने दिया था। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संबंध में किसने कहा कि यह विद्रोह भारत की स्वतंत्रता के लिए सुनियोजित युद्ध है? तो वी डी सावरकर ने कहा था। नेक्स्ट है, जातीय आधार जातीय आधार पर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन में अंग्रेजों का सहयोग करने वाले कौन थे? तो सिख, गोरखा और जो है पठान थे। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की सबसे कमजोर कड़ी के रूप में किसे देखा गया? तो बहादुर शाह को देखा गया। अठारह सौ सत्तावन के विरोध की असफलता के बाद बहादुर शाह द्वितीय को कहाँ पर निर्वासित किया गया? तो रंगून में निर्वासित किया गया था। वह कौन सा ब्रिटिश सेनापति था जिसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो कैंपबेल थे। अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति थी एक जो है निश्चित किया गया, मतलब कौन सा चिन्ह था ये पूछा गया है, प्रतीक कह सकते हैं आप, प्रतीक कौन सा था? तो रोटी और जो है कमल, कमल मतलब प्रतीक चिन्ह में यूज करते थे। चपाती लिखा है यहाँ पे, रोटी भी लिखा हुआ आता है, ठीक है, रोटी, तो दोनों सही होगा। आगे देखेंगे, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? देखिए इसके डेट पर तो थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है, ये नहीं पूछेगा आपसे, डायरेक्ट पूछा जाएगा कि बंगाल विभाजन कब हुआ था, तो 1905 में, याद रखिएगा। नेक्स्ट, किस नेता ने 1906 में कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? दादा भाई नौरोजी ने की थी। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन गर्मपंथियों के के प्रभाव ही जो है प्रभावाधीन आया था कब? तो 1906 में आया था। नेक्स्ट, 1908 में बंगा बाल गंगाधर तिलक को जेल हुई थी, कितने वर्ष के लिए हुई थी? छः वर्ष के लिए। बंगाल बिहार से कब अलग हुआ था? बिहार और बंगाल दोनों अलग कब हुए थे? 1912 में हुए थे। नेक्स्ट है, होम रूल आंदोलन भारत के स्वतंत्रता संग्राम के एक नए चरण के आरंभ का द्योतक था, क्योंकि क्यों था ये? क्योंकि इसने देश के सामने स्वशासन की एक ठोस योजना रखी थी। गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी? तो 1913 में हुई थी। नेक्स्ट है, किसने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना की? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये सभी प्रश्न। मॉडर्न हिस्ट्री के ये सब प्रश्न ऐसे होते हैं जो कि हमेशा रिपीट होते हैं। तो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? तो नवाब सलीमुल्लाह खान ने की थी। गदर क्रांति छिड़ने का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या था? प्रथम विश्व युद्ध का शुरू होना।
नेक्स्ट है, किस अधिवेशन में होम रूल समर्थक अपनी राजनीतिक शक्ति का सफलतापूर्वक प्रदर्शन कर सके? तो कांग्रेस का उन्नीस सौ सोलह का लखनऊ अधिवेशन में। नेक्स्ट है, बारीन्द्र कुमार घोष के क्रियाकलापों ने एक गुप्त क्रांतिकारी संगठन को बंगाल में जन्म दिया, वो कौन सा था? तो अनुशीलन समिति। नेक्स्ट है, अनुशीलन समिति थी जो कि गुप्त रूप से आ, कह सकते हैं जन्म ली बंगाल में। नेक्स्ट, किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विरुद्ध अनुनय विनय और विरोध की राजनीति का दोष लगाया? तो बाल गंगाधर तिलक ने लगाया था। अगला देखेंगे, किसने मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा था? तो हिंदू मुस्लिम एकता का दूत किसने कहा था जो है जिन्ना को? तो सरोजनी नायडू ने कहा था। लाल बाल पात्री गुट कौन व्यक्ति जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष हुआ था? तो लाला लाजपत राय। मतलब ये तीनों, तीन गुट में तीन लोग थे, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और जो है विपिन विपिन चंद्र पाल। नेक्स्ट, मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो मुस्लिम लीग के प्रथम अध्यक्ष थे आगा खां। नेक्स्ट, गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसके द्वारा लिखी गई? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। कौन सा नेता कांग्रेस के गरम दल से संबंधित था? तो अरविंद घोष था। नेक्स्ट है, कामागाटा मारू क्या है? तो ये कनाडा की यात्रा पर निकला एक जहाज है। नेक्स्ट है, कांग्रेस की प्रथम और याचिका की नीति जो है अंतोगत्वा समाप्त हो गई बाल गंगाधर तिलक के नेतृत्व में। नेक्स्ट है, वो कौन था जो काकोरी षड्यंत्र कांड में फांसी की सजा से बच गया था? तो उनका नाम था चंद्रशेखर आजाद। नेक्स्ट, किसने स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व दिल्ली में किया था? तो सैयद हैदर रजा ने किया था। स्वदेशी आंदोलन जो कि 1905 से 8 तक चला के प्रारंभ का तात्कालिक कारण क्या था? तो लॉर्ड कर्जन द्वारा किया गया बंगाल विभाजन। बंगाल विभाजन के कारण कौन सा आंदोलन शुरू हुआ? तो वो था स्वदेशी आंदोलन। नेक्स्ट, प्रथम महायुद्ध के दौरान कहाँ पर भारत की एक अंतरिम सरकार बनी थी जिसने प्रेसिडेंसी राजा महेंद्र प्रताप थे? तो वो था अफगानिस्तान में। नेक्स्ट देखेंगे, सूरत की फूट के बाद कांग्रेस किसके हाथ में आ गई थी? तो वो आ गई थी नरम दल वालों के हाथ में। राजनीतिक स्वतंत्रता राष्ट्र की जो है प्राण वायु है, ये कथन किसका है? तो अरविंद घोष का है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय शोक दिवस कब मनाया जाता है? तो बाल जो है बंगाल जब विभाजन हुआ था, बंगाल विभाजन लागू होने के दिन को ही जो है राष्ट्रीय शोक के रूप में मनाया गया था। नेक्स्ट है, श्रीमती एनी बेसेंट कांग्रेस की अध्यक्ष कब निर्वाचित हुई थी?
तो कलकत्ता अधिवेशन 1917 में जो है एनी बेसेंट को कांग्रेस का अध्यक्ष निर्वाचित किया गया था। अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? श्रीमती एनी बेसेंट। मुजफ्फरपुर में जो है किम्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब किया गया था? 1908 में किया गया था। लॉर्ड हार्डिंग ने बंगाल विभाजन किस वर्ष रद्द किया था? हार्डिंग ने कब रद्द किया? तो बंगाल विभाजन 1905 में हुआ और उसको विभाजन को कब रोक दिया गया, कब रद्द किया गया? तो 1911 में किया गया था। अगला देखेंगे, महात्मा गांधी ने सत्याग्रह क्रिया विधि सबसे पहले कहाँ पर प्रयोग की थी? तो सत्याग्रह विधि जो है महात्मा गांधी ने सबसे पहले चंपारण में की थी। नेक्स्ट, अंग्रेज पुलिस अफसर कैप्टन सैंडर्स किसके द्वारा गोली से मारा गया? तो भगत सिंह। भगत सिंह ने ही सैंडर्स की हत्या की थी। नेक्स्ट, जय सिंह का नारा, सॉरी, जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। किस वर्ष में मुस्लिम लीग ने एक पृथक राष्ट्र का संकल्प यानी पाकिस्तान का प्रस्ताव स्वीकृत किया था? तो 1940 में। नेक्स्ट है, 1947 के बाद किस राज्य को भारत संघ में सैनिक कार्रवाई द्वारा बलपूर्वक मिलाया गया? तो हैदराबाद। नेक्स्ट है, किसने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा? तो ये नारा था, किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। नेक्स्ट है, देशबंधु की उपाधि किसे प्राप्त है? तो चितरंजन दास, जिसे हम सी आर दास के नाम से भी जानते हैं। कांग्रेस का उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज्य का लक्ष्य घोषित किया गया, कहाँ पर हुआ था? तो लाहौर में हुआ था। कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया? तो 1942 में। नेक्स्ट, सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा दिया, कब दिया? उन्नीस में दिया था। असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ था, ये डेट पूछी जाती तो 1920 में शुरू हुआ, 22 में खत्म हो गया था। को क्यों निलंबित किया गया? चौरी चौरा में हुई हिंसक घटना के कारण। चौरी चौरा जो नामक स्थान मतलब वो है, वहाँ पर जो घटना हुई थी, मतलब पुलिस चौकी जनता के द्वारा जला दी गई थी आक्रोशित होकर, तो महात्मा गांधी ने इसे वापस ले लिया था। नेक्स्ट, अगला है, वर्ष 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था? तो 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड अमृतसर में हुआ। नेक्स्ट है, नमक सत्याग्रह किस ईस्वी में प्रारंभ हुआ? 1930 में हुआ था। किस कृत्य के कारण भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव को 23 मार्च 1931 में फांसी दी गई? वर्ष 1928 में लाहौर में सैंडर्स की हत्या के कारण इन तीनों लोगों को जो है फांसी दी गई थी। कब दी गई थी? 23 मार्च 1931 को। किस अधिनियम के तहत बिना मुकदमा और दोष सिद्धि के ही विधि न्यायालय ने किसी भी व्यक्ति को कैद करने का प्राधिकार सरकार को दिया था? तो 1919 के रोलेट एक्ट। 1919 का रोलेट एक्ट बिना अपील बिना दलील के कानून के नाम से भी जाना जाता है, इसको भी याद रखेंगे। अगला देखेंगे, गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 किससे संबंधित है? तो गांधी इरविन समझौता जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित है। नेक्स्ट, स्वतंत्र भारत के प्रथम महाराज्यपाल गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड माउंटबेटन थे। नेक्स्ट, किस अधिनियम में पहली बार भारत के लिए संघीय संरचना प्रस्तुत की गई? तो 1935 का अधिनियम था। नेक्स्ट है, काकोरी ट्रेन डकैती कांड के नायक कौन थे? तो राम प्रसाद बिस्मिल थे। नेक्स्ट है 1919 के अधिनियम में द्वैध शासन धारण धारणा को जिस व्यक्ति ने परिचित कराया वो कौन थे? तो चेम्सफोर्ड थे। अगला है, अगले क्वेश्चन पे आइए, देखिएगा। महात्मा गांधी का जन्म जो है कहाँ पर हुआ था? महात्मा गांधी से रिलेटेड भी वनडे एग्जाम में, खासतौर से MTS के एग्जाम में प्रश्न बन जाया करते हैं। तो कब हुआ था? तो 2 अक्टूबर 1869 में। कूका विद्रोह कब हुआ? तो हुआ था अठारह में। आर्य समाज की स्थापना कब हुई? 1875। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह में। बंगाल विभाजन कब हुआ? 1905 में। ये कुछ महत्वपूर्ण तिथियां हैं, डेट्स हैं, जो कि याद रखिएगा मॉडर्न हिस्ट्री में, इसको हमेशा प्रश्न रिपीट हो जाते हैं। और ये सन पूछता है, तिथि नहीं पूछती, यानी डेट नहीं याद करेंगे लेकिन सन याद होना चाहिए। मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो 1906 में हुई थी। प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? तो 1914 से 1918 में हुआ था। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी द्वारा चंपारण में आंदोलन जो है कब हुआ था? चंपारण आंदोलन की बात करें तो सत्रह उन्नीस सौ सत्रह में। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? 1919। खिलाफत आंदोलन 1920, असहयोग आंदोलन 1920 से 22, चौरी चौरा कांड 1922। अब इसका नाम बदल दिया गया है यूपी गवर्नमेंट के द्वारा। आगे देखेंगे, साइमन कमीशन की नियुक्ति जो है कब की गई थी? तो साइमन कमीशन की नियुक्ति 1927 में। साइमन कमीशन भारत पर कब आया था? आगमन कब हुआ? 1928 में। लाला लाजपत राय की मृत्यु कब हुई थी? 1928 में। कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वतंत्रता की मांग सविनय अवज्ञा आंदोलन में कब की गई? 1930 में। प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? 1931 में हुआ था। और तृतीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? तो 1932 में हुआ था। ये तीनों गोलमेज सम्मेलन याद रखिएगा। पूछा जाता है कि इन तीनों गोलमेज सम्मेलनों में जो ऐसा कौन है जो कि तीनों में शामिल था? तो जो है डॉक्टर अंबेडकर जी तीनों में शामिल थे और महात्मा गांधी केवल एक में शामिल थे। ठीक है, आइए आगे देखिएगा। ये इंपॉर्टेंट डेट है जो कि मैं यहाँ पे रिपीट करा रही हूँ, उसको याद कर लीजिएगा। अगला देखेंगे, पूना समझौता या पूना पैक्ट कब हुआ था? 1932 में। मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान की मांग कब की गई? 1940 में। भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942। क्रिप्स मिशन का आगमन कब हुआ था? 1942 में हुआ था। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कब हुई? 1943 में। कैबिनेट मिशन का आगमन कब हुआ? 1946। नौसेना विद्रोह कब हुआ था? 12 फरवरी 1946। भारत के विभाजन की माउंटबेटन योजना जो है कब हुई थी? तो हुई थी 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस। भारतीय स्वतंत्रता प्राप्ति कब हुई? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। महात्मा गांधी की हत्या कब हुई? 30 जून जो है 1948 और देशी रियासतों का भारत में विलय कब हुआ था? तो 1948 से 50 के बीच में, क्योंकि कई देसी रियासतें थी जिसको बाद में शामिल किया गया। भारतीय गणतंत्रता दिवस ये आपको पता ही है कब मनाते हैं, छब्बीस जनवरी 1950 को। नेक्स्ट देखिएगा, ये जो मैंने अभी डेट आपको बताई है बहुत ही महत्वपूर्ण थे, इसको आप याद कर लीजिएगा। थोड़ी सी और स्लाइड्स है, इसको हम कंप्लीट करेंगे। आइए देखते हैं। जवाहरलाल नेहरू द्वारा लिखी गई पुस्तक का नाम क्या है? तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया। नेक्स्ट है, नेहरू रिपोर्ट को अंतरिम रूप से अगस्त 1928 में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन में स्वीकार किया गया था। इस सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? तो डॉक्टर अंसारी ने की थी। नेक्स्ट है, 1823 में चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने कहाँ स्वराज्य पार्टी की स्थापना की? इलाहाबाद में। नेक्स्ट, ब्रिटिश सरकार ने पहली बार यह घोषणा की कि उसकी मंशा भारत में धीरे धीरे एक उत्तरदायी सरकार बनाने की है। किसके कब की गई थी, किस योजना के द्वारा या कौन सी घोषणा की गई? तो 1917 की घोषणा। नेक्स्ट, चौरी चौरा नामक प्रसिद्ध स्थल कहाँ पर है? तो ये है गोरखपुर में। नेक्स्ट है, किसने कहा मध्य रात्रि के टकोर पर जब संसार सोता है भारत अपने जीवन व स्वतंत्रता के लिए जाग उठेगा? ये कहा था जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट है, who lives in India dies जो है किसकी युक्ति है या किसने लिखा? तो जवाहरलाल नेहरू ने। महात्मा गांधी राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार बने? मात्र एक बार। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? भगत सिंह ने। भारत में जब क्रिप्स मिशन आया था उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड लिनलिथगो थे। नेक्स्ट, भारत की आज़ादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो कांग्रेस के अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी। भारत एवं पाकिस्तान के बीच सीमांकन किसने किया था? तो सर सिरिल रेडक्लिफ। तो रेड क्लिफ लाइन पूछी जाती है ना, किन के मध्य है, मतलब किन देशों के मध्य है? तो भारत और पाकिस्तान के मध्य है। और यही रेड क्लिफ इनका नाम था, इसीलिए उसका नाम भी रेड क्लिफ पड़ा है। नेक्स्ट, महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज की रचना की थी जब थे वे क्या थे? तो जहाज से इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका यात्रा कर रहे थे। इंडियन लिबर लिबरल फेडरेशन की स्थापना किसने की थी? तो एस एन बनर्जी ने की थी। आइए अगला देखते हैं। दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का क्या नाम था? तो उसका नाम था इंडियन ओपिनियन। नेक्स्ट, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 की पराकाष्ठा में महात्मा गांधी ने किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किया? Lord Irwin. नेक्स्ट, वर्ष 1932 में अखिल भारतीय हरिजन संघ के संस्थापक कौन थे? महात्मा गांधी। नेक्स्ट, कहाँ 21 अक्टूबर उन्नीस को स्वतंत्र भारत की आज़ाद हिंद सरकार की घोषणा की गई? तो वो की गई थी सिंगापुर में की गई थी। अगला देखिएगा, अगला दिया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे अबुल कलाम आज़ाद। जब अगला दिया है, जब 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत ने अपनी पहली आज़ादी का जश्न मनाया था, मनाया तब महात्मा गांधी थे, कहाँ पर थे? कोलकाता में। भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? माउंटबेटन योजना। महात्मा गांधी की हत्या कब हुई थी? 30 जनवरी 1948 में। कौन सा भारतीय स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल था? तो सी राजगोपालाचारी। नेक्स्ट, कायदे आजम किस आ, किसे कहा जाता है? तो मोहम्मद अली जिन्ना को जो कायदम कायदे आजम की उपाधि दी गई थी। महात्मा गांधी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे? तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गए थे। ठीक है, अगला द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? तो 1931 में हुआ था। अगला देखेंगे, असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय कौन थे? तो भारत के वायसराय थे लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान चर्चित पुस्तक इंडिया फॉर इंडियंस के लेखक कौन थे? तो चितरंजन दास थे। जनरल माइक ओ डायर की हत्या किसने की? उधम सिंह ने की थी। साइमन कमीशन का भारत आगमन किस वर्ष हुआ था? 1928 में। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का अस्तित्व किस वर्ष आया? 1921 में। महात्मा गांधी राजनीतिक गुरु थे, मतलब महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले थे। गोपाल कृष्ण गोखले को महात्मा गांधी जो है अपना राजनीतिक गुरु मानते थे। नेक्स्ट, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा के रचनाकार कौन है? इंकलाब है, इकबाल है, सॉरी इकबाल। नेक्स्ट, दीनबंधु के नाम से कौन विख्यात था? तो सी सी एस जो है Andrews. Next, my experiment with truth के रचनाकार कौन है? महात्मा गांधी। दांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके नमक का विरोध किया था? तो तीन सौ पचासी किलोमीटर। महात्मा गांधी ने किस कानून को काला कानून कहा था? तो रोलेट एक्ट को कहा था। चंपारण सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन शामिल था? तो राजेंद्र प्रसाद और अनुग्रह नारायण सिंह शामिल थे। नेक्स्ट है, स्वराज पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में की गई थी। कांग्रेस का प्रथम विभाजन 1907 के सूरत अधिवेशन में हुआ था, जिसमें दूसरा विभाजन मुंबई में 1918 में हुआ। नेक्स्ट, किस लोकप्रिय नाम लाल कुर्ती, जिसको कमीजों के रूप में जाना जाता है, तो इनको जाना लाल कुर्ती के नाम से जो है खुदाई खिदमतगार, ठीक है। तो मैंने इसमें आपको एंशियंट, मेडुअल और मॉडर्न के मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन कराए। इसको तो करिएगा ही, साथ साथ और भी जितना कर सकते हैं करिए, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए, अपने ड्यूरेशन को बढ़ाइए, पढ़ने की स्पीड बढ़ाइए, क्योंकि समय नहीं है आपके एग्जाम में, ठीक है। यही बेस्ट समय होता है जब हमारे पास सामने टारगेट हो और हम पढ़ाई करें। तो नेक्स्ट वीडियो में जल्द फिर मिलेंगे। जय हिंद।